जाग्रन जोश आप सभी प्रतियोगी परिशार्थियों के लिए 2 जनवरी 2016 से 5 जनवरी 2016 के मद्य घटित विभेन परिख्षप्योगी घटनाओं में से 8 महत्वपोन घटनाओं को प्रस्तुत कर रहा है ये घटनाएं परिशा में पूछे जाने वाले करन्ट अफेस के प्रश्णों की तैयारी के द्रिश्टिकोन से महत्वपोन है करन्ट अफेस हेड्लाइन्स O.N.G.C. ने लाल बहादर शास्त्री हौके टॉर्नमेंट जीता स्वीडन की सीमा पर शर्णाथियों के लिए नए नियम लागू किये गए जावेद एहमद उत्तरप्रदेश के पुलिस महानेदेशक नियुक्त भारत ने दक्षिन एशियाई फुटबल फेडरेशन काप यानी सैफ चैंपिंशिप का खिताब जीता आबिद अली नीमचवाला विप्रो लिमिटेड के नए सीईयो नियुक्त गायक संजे सुब्रमन्यम संगीत कलानेदी पुरसकार से सम्मानित सेंसर बोर्ड में सुधार हेतू शाम बैनेकल के नेतरित्व में समिती गठित गुजराती साहितिकार रगुवी चौधरी इक्यावनवे ग्यान पीट पुरसकार के लिए चैनित करिंट फेस विस्तार से O.N.G.C. ने लाल बहादुर शास्त्री हौकी टोर्नमेंट जीता O.N.G.C. ने भारतिय रेल्वे को पेनल्टी शूट आउट में 5-2 से हराकर प्रतिष्ठित लाल बहादुर शास्त्री हौकी टोर्नमेंट जीत लिया यह लाल बहादुर शास्त्री हौकी टोर्नमेंट का 26 संसकरन था यह प्रतियोगिता 27 दिसंबर 2015 से 3 जनवरी 2016 के मध्य नई दिल्ली के शिवाजी स्टेडियम में आयोजित की गई थी यह हौकी इंडिया द्वारा आयोजित विभिन नाशनल टोर्नमेंट में से एक है स्वीडन की सीमा पर शर्नाथियों के लिए नए नियम लागू किये गए इन नए नियमों के अनुसार डेनमाक के रास्ते से दक्षणी दिशा की ओर से आने वाले यात्रियों के कागजाद चेक करने के बाद ही उन्हें प्रवेश की अनुमती दी जाएगी वर्ष 2014 में जनसंख्या के अनुपात की दुरिष्टी से स्वीडन में शरन लेने वालों की संख्या पूरे विश्व में सबसे अधिक थी वर्ष 2015 में भी स्वीडन में एक लाग साथ हजार से अधिक विदेशियों ने शरन प्राप्त की जबकि इस देश की अपनी कुल जनसंख्या कीवल 98 लाग है पिछले एक वर्ष में 33,000 बच्चे इस देश में पहुँच गए हैं जिससे सरकार पर सामाजिक खर्च बढ़ रहा है जावेद एहमद उत्तरप्रदेश के पुलिस महानिदेशक नियुक्त जावेद एहमद पुलिस महानिदेशक जगमोहन यादव का स्थान लेंगे पुलिस महानिदेशक यानि DGP जगमोहन यादव 31 दिसंबर 2015 को सेवा निवरित हो गए जावेद एहमद भारत्य पुलिस सेवा यानि IPS के 1984 बैच के अधिकारी हैं वह इससे पहले पुलिस महानिदेशक रेलवे के पद पर तैनाथ थे भारत ने दक्षन एशियाई Football Federation Cup यानि SAF Championship का खिताब जीता केरल के त्रिवेंदरम अंतरराश्च्री स्टेडियम में खेले गए खिताबी मुकाबले में भारत ने अफगानस्तान को दो एक से पराज़ित किया भारत ने साथवी बार इस प्रतियोगिता का खिताब जीता है इस कप में अफगानस्तान, बांगलादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका ने भाग लिया था यह प्रतियोगिता वर्ष 1993 में स्तापित की गई थी आबेदली नीमजवाला विप्रो लिमिटेट के नए CEO नियुक्त टीके कुरियन को कार्यकारी उपाध्याक्षी यानि एग्जेक्योटिव वाइस चेर्मन के रूप में नियुक्त किया गया है आबेदली नीमजवाला ने टीके कुरियन का स्थान लिया है यह नियुक्तियां एक फरवरी 2016 से प्रभावी होंगी नियुक्ति से पूर टीके कुरियन मुख्यकारीकारी अधिकारी के पद और आबेदली नीमजवाला सी ओ ओ के पद पर कार्य रत थे गायक संजय सुब्रमन्यम संगीत कलानिधी पुरसकार से सम्मानित यह पुरसकार उन्हें प्रसिद गणेतग्य मंजुल भार्गव द्वारा तमिलनाडू सिद चेन्नई में आयोजित 89 में मदरास म्यूजिक अकैडमी के दोरान दिया गया उन्हें गान पदमम 2013, वानी कला सुधाकर 2010 एवं कल इमामिनी 2006 पुरसकारों से भी सम्मानित किया जा चुका है यह पुरसकार मदरास म्यूजिक अकैडमी द्वारा करनाटक संगीत में विशेश थान हासिल करने वाले कलाकार को दिया जाता है इस पुरसकार का नाम संस्कृत से लिया गया है जिसका अर्थ है संगी तेवं कला का खजाना सेंसर बोर्ड में सुधार हेतु शाम बैनिगल के नेत्रित्व में समिती गठित यह समिती मार्च 2016 तक सेंसर बोर्ड में जरूरी बदलाव को लेकर अपनी रिपोर्ड के इंद सरकार को सौपेगी इस समिती में फिल्म निर्देशक राकेश उंप्रकाश महरा, फिल्म समीक्षक भावना सोमया, एड गुरू पियोश पांडे को भी शामिल किया गया है ग्यावन में ज्यानपीट पुरसकार के लिए चैनित रगुवीर चौधरी का चैन प्रसिद आलोचक डॉक्टर नामवर सिंग की अध्यक्षिता वाली चैन समिती ने किया चौधरी इस प्रतिष्ठित पुरसकार से सम्मानित होने वाले चौथे गुजराती साहित्यकार है पुरसकार के रूप में उन्हें 11 लाक रुपे की राशी, वाग देवी की प्रतिमा तथा प्रशस्ती पत्र प्रदान किया जाएगा इन से पहले वश्दू 2001 में गुजराती साहित्यकार राजे इंर शाह को यह पर असकार दिया गया था करिंट फेस के बारे में अधिक जानकारी के लिए लॉग उन करें